वेल Hello Everyone, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, बोट, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि ये एक म्यूजिक ओरिएंटेड या फिर म्यूजिक फोकस्ड ब्रांड है। इन्होंने जो है हाल फिलहाल में अपना एक पहला स्मार्ट बैंड मार्केट में लॉन्च किया है, जिसका मॉडल नंबर आ जाता है boAt ProGear B20। इसे मैंने अमेजॉन से परचेस किया है 1499 के प्राइस पॉइंट पे और फिलहाल इसे मैं कंटिन्यूसली सेवन डेज से यूज कर रहा हूं। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं कि आखिर इसके क्या प्रोज हैं, क्या कॉन्स हैं, तो बने रहिएगा मेरे साथ में। मेरा नाम है चंदन झा और आप इस वक्त देख रहे हो JHA TECHNO, और पहली बार चैनल पर आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बात करते हैं इसके बॉक्स के कंटेंट की, तो यहाँ पे सामने एक साइड से आपको काफी बड़ी ब्रांडिंग विथ फोटोग्राफ आपको देखने को मिल जाता है। बैक साइड में देखेंगे तो आपको यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग वगैरह की डिटेल मिल जाएगी, एमआरपी मिल जाएगा, साथ में थोड़े बहुत स्पेसिफिकेशंस जो है वो मेंशन है। बॉक्स कंटेंट की बात करें तो यहाँ पे आपको एक वन ईयर की वारंटी कार्ड देखने को मिल जाता है, साथ में आपको एक यूजर गाइड मिलेगा जिसमें सारे इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि इस स्मार्ट बैंड को आप किस तरीके से ऑपरेट कर सकते हैं। वहीं पे थोड़े बहुत एक्स्ट्रा पेपर वर्क्स आपको और मिल जाता है, साथ में आपको आपका device boAt ProGear B20 जो है वो देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे बॉक्स कंटेंट तो यही सब कुछ मिलता है। यहाँ पे आपको बॉक्स के अंदर में चार्जर नहीं दिया गया है कंपनी की तरफ से। उसका एक बड़ा रीजन ये है कि इस स्मार्ट बैंड को जो है आप अपने जो इसका स्ट्राइप है उससे जो है इसके कैप्सूल को बाहर निकालते हैं और उसको निकाल के अपने किसी भी फाइव what या टेन what के चार्जिंग ब्रिक के अंदर इसको लगा के इसे चार्ज कर सकते हैं, या फिर अपने लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप जो है उसके यूएसबी टाइप ए पोर्ट में भी लगा के इसे चार्ज कर सकते हैं। ये आपका डायरेक्टली चार्ज हो जाता है। वहीं पे इसके अंदर में मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि यहाँ पे इस स्मार्ट बैंड के जितने भी फीचर्स हैं उन सबको आपको अगर आप प्रॉपर तरीके से यूज करना चाहते हैं तो इन्होंने एक अपना जो है एप्लीकेशन जो है इनका प्रो गियर करके वो आपको जो है गूगल प्ले स्टोर से जो है डाउनलोड करके अपने स्मार्टफोन में इंस्टॉल करना पड़ेगा, फिर जाके अपने स्मार्ट बैंड को जो है उसके साथ में पेयर करना पड़ेगा, तब जाके इसके जितने भी फीचर्स हैं आप उन सबको जो है वो यूज कर सकते हैं। अदरवाइज आप अगर उससे पेयर नहीं करते तो सिर्फ तीन या चार, जैसे कि आपका जो है वॉच तो आपको दिखाएगा दिखाएगा टाइमिंग, फिर आपको जो है हार्ट रेट दिखा देगा, साथ में आपका जो है कैलोरी कितना बर्न हुआ है वो बताएगा, साथ में स्टेप ट्रैकिंग आपको मिलता है। तो ये चार फंक्शन मिलेंगे, बाकी के फंक्शन आपको नहीं मिलते अगर आप एप्लीकेशन के थ्रू इसको यूज नहीं करते। तो यहाँ पे इस चीज का आपको ध्यान देना पड़ेगा। अब बात करते हैं दोस्तों इसके लुक्स और डिजाइन की। तो यहाँ पे अगर मैं लुक्स की बात करूं तो कंपनी ने इसको मार्केट में तीन कलर वेरिएंट में लॉन्च किया है। एक आता है आपका ब्लैक कलर, दूसरा आता है आपका ब्लू कलर और तीसरा एक और कलर है। ये जो कलर है ये आपका सिर्फ आपके जो स्मार्ट बैंड का जो स्ट्राइप है, रिस्ट स्ट्राइप है, उसी में देखने को मिलेगा। अदरवाइज जो इसका कैप्सूल है वो पूरी तरीके से आपको यहाँ पे ब्लैक देखने को मिल जाता है। यहाँ पे अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो इसका जो स्ट्राइप है वो सिलिकॉन का फ्लेक्सिबल मटेरियल का है, जो कि काफ़ी सॉफ्ट है और काफ़ी फ्लेक्सिबल है और स्टडी भी मुझे यहाँ पे फील करा रहा है। कैप्सूल की बात करें, जो इसका मेन डिवाइस है वो पूरी तरीके से आपको प्लास्टिक का देखने को मिल जाएगा। नीचे की साइड से आपको हार्ट रेट सेंसर भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अगर मैं इसके डिस्प्ले की बात करूं दोस्तों तो डिस्प्ले में आपको जो है 0.96 इंच का TFT आपको LCD display मिलता है फुल टच कंट्रोल के साथ में। यहाँ पे टच जो है काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है, काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे टच काम करते हुए मुझे दिखाई दिया, मुझे कोई भी जो है वो इशू नहीं हुआ इसके टच फंक्शनैलिटी से। तो यहाँ पे टच काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिव देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके जो है वो वाटर सर्टिफिकेशन की। तो यहाँ पे कंपनी ने इसके अंदर में आपको IP68 की वाटर सर्टिफिकेशन दी है, यानी कि आप इसको जो है बारिश में भी यूज कर सकते हैं, जिम में भी यूज कर सकते हैं, रनिंग करते वक्त भी यूज कर सकते हैं, यानी कि आपकी स्वेटिंग वगैरह ये आराम से झेल लेगा। मैंने पूरी तरीके से प्रॉपर तरीके से इसकी टेस्टिंग करी है, मेरे टेस्टिंग के अंदर में ये अच्छी तरीके से पास हुआ है, बाद में जो है ये वर्क कर रहा था। यहाँ पे आपको वाटर सर्टिफिकेशन काफ़ी अच्छा मिलता है। अब बात करते हैं इसके बैटरी लाइफ की। तो दोस्तों यहाँ पे कंपनी ने इसके अंदर में आपको 90 mAh की बैटरी का यूज किया गया और कंपनी का ये कहना है कि भाई आप अगर इसको एप्लीकेशन के थ्रू कंटिन्यूसली यूज करते हैं कनेक्ट करके, तो ये आपको अप टू सेवन डेज का जो है वो बैटरी बैकअप दे देगा। अगर आप एप्लीकेशन से कनेक्ट नहीं करके रखते तो आपको 10 दिन तक का बैकअप दे देता है। तो यहाँ पे मेरे टेस्टिंग में जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया है कि जब मैंने इसको रिसीव किया तब से मैंने इसको कंटिन्यूसली एप्लीकेशन के थ्रू कनेक्ट करके जो है वो यूज किया है। हाँ, हो सकता है कि डेली मैंने आधा घंटा या एक घंटा जो है वो अपने रिस्ट पे इसको नहीं रखा, अलग रखा, बट कंटिन्यूसली यूज किया है और मेरे टेस्टिंग में ये ऑलमोस्ट जो है सात दिन हो गए, जहाँ पे अब भी जो है ट्वेल्व परसेंट बैटरी मुझे दिखा रहा है, यानी कि कंपनी जो क्लेम कर रही है वो पूरी तरीके से सही क्लेम कर रही है। तो बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छी है। अब बात करते हैं इसके जो मेन फीचर्स वगैरह आ जाते हैं उसके बारे में दोस्तों। तो यहाँ पे मेन फीचर में पहला फीचर आता है इसका हार्ट रेट मॉनिटर। यहाँ पे आप जो इसका कैप्सूल है, डिवाइस जो है, उसके पीछे देखेंगे तो यहाँ पे आपको हार्ट रेट सेंसर देखने को मिल जाता है, जो एवरी फाइव मिनट में आपके हार्ट रेट को स्कैन करता है और आपको बताता है कि आपका करंट हार्ट बीपीएम कितना चल रहा है। मेरे टेस्टिंग में जो है ये मुझे लगा कि एक्यूरेट आपको बीपीएम जो है वो बताता है और साथ में जो है ये आप इसको जो है वो इसके एप्लीकेशन के थ्रू ये भी पता कर सकते हैं कि आपका एवरेज बीपीएम कितना है और डे का कितना चल रहा था, किस दिन का कितना है, सारा कुछ इसके एप्लीकेशन के थ्रू आप मॉनिटर कर सकते हैं। दूसरा जो फीचर आ जाता है वो आता है इसका कॉल अलर्ट का। यहाँ पे आपके स्मार्टफोन पे जब भी कोई कॉल आता है तो आपका स्मार्ट बैंड के अंदर में आपको पता चल जाता है। ये आपका वाइब्रेट भी करता है और अगर आपके स्मार्टफोन के अंदर में कोई कॉन्टैक्ट सेव है, उन्होंने कॉल किया, तो ये जो स्मार्ट बैंड है इसके ऊपर में उसका नाम भी यहाँ पे दिखाएगा। अगर कॉन्टैक्ट सेव नहीं है तो यहाँ पे आपको नंबर मेंशन आएगा और स्मार्ट बैंड के थ्रू जो है आप उस कॉल को डिस्कनेक्ट भी यहाँ पे कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके म्यूजिक कंट्रोल की। तो यहाँ पे आपको म्यूजिक कंट्रोल मिलता है, तो आप अपने स्मार्ट बैंड के थ्रू जो है इस स्मार्टफोन के अंदर में म्यूजिक को भी कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे प्ले पॉज वगैरह आप कर सकते हैं इजीली। सॉन्ग्स को जो है वो फॉरवर्ड भी कर सकते हैं, अगर आपको फॉरवर्ड करना है तो सॉन्ग को बैकवर्ड अगर आपको जंप कराना है तो बैकवर्ड भी जंप करा सकते हैं। फॉरवर्ड और बैकवर्ड वाले स्विच को जो है उसको आपको दो सेकंड तक अगर प्रेस करके रखते हैं तो यहाँ पे आप इसके वॉल्यूम को इंक्रीज कर सकते हैं, साथ में वॉल्यूम को डिक्रीज भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे म्यूजिक कंट्रोल पूरी तरीके से यहाँ पे आपको स्मार्ट बैंड में देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं इसके कैमरा रिमोट की, यानी कि कैमरा को जो है आप कंट्रोल कर सकते हो इस स्मार्ट बैंड के थ्रू पे। यहाँ पे मैंने टेस्टिंग करी है और आप जो है इसको अपने एप्लीकेशन के थ्रू जो है वो पेयर करने के बाद में, कनेक्ट करने के बाद में कैमरा का जो है वो कंट्रोल इसके थ्रू कर सकते हैं। प्रॉपर तरीके से ये काम कर रहा था मेरी टेस्टिंग के अंदर में। दोस्तों बात करें नोटिफिकेशंस की दोस्तों, तो यहाँ पे नोटिफिकेशंस जो है आपको प्रॉपरली टाइमली आपका स्मार्ट बैंड आपको नोटिफाई करता है, चाहे वो जीमेल का हो, चाहे वो आपके मैसेजेस का हो, चाहे वो आपके ट्विटर्स का हो, आपका वो नोटिफिकेशन टाइमली मिलता है विथ वाइब्रेशन फीडबैक के थ्रू। यहाँ पे वाइब्रेशन काफ़ी अच्छी है स्मार्ट बैंड की, बट इसके वाइब्रेशन को आप कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। आप कम करना चाहें या ज़्यादा करना चाहें वो आप नहीं कर सकते, बट वाइब्रेशन फीडबैक काफ़ी अच्छा है और नोटिफिकेशंस जो है आप काफ़ी अच्छी तरीके से रीड कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन काफ़ी प्रॉपरली और टाइमली आपको मिलता है। यहाँ पे दोस्तों आपको टोटल फाइव स्मार्ट बैंड फेसेस आपको देखने को मिल जाते हैं इसके अंदर में। ये पांचों स्मार्ट बैंड फेसेस जो है वो आप इसको ईजिली जो है वो यूज कर सकते हैं। आपको जो पसंद आता है इन पांचों में से उसको जो है आप इसको सेट करके इस्तेमाल कर सकते हैं और पांचों काफ़ी अच्छे स्मार्ट बैंड फेसेस देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको जो है स्लीप ट्रैकिंग का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जिससे आपको डेली का या फिर वीकली स्लीप को जो है ये आप इसके एप्लीकेशन के थ्रू ट्रैक कर सकते हैं और मेरे टेस्टिंग में जो है ये प्रॉपर तरीके से ट्रैक कर रहा था। तो यहाँ पे ये भी काफ़ी अच्छा चीज़ देखने को मिल जाता है। अगर बात करें इसके अलार्म की, तो यहाँ पे आप इसको अंदर जो है ना अलार्म को भी सेट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंगली, जो है आप इसके अलार्म को सेट करके यूज कर सकते हैं। इसके अंदर में आपको जो है दोस्तों फाइंड माई फ़ोन का ऑप्शन भी मिलता है, यानी कि आप स्मार्ट बैंड के थ्रू अपने फ़ोन को जो है वो फाइंड भी कर सकते हैं। यहाँ पे जो है फ़ोन आपका वाइब्रेट नहीं होता, बट आपका जो डिफ़ॉल्ट रिंगटोन है वो बजना स्टार्ट हो जाता है। ऑलमोस्ट जो है थर्टी सेकंड या थर्टी फाइव सेकंड तक जो है वो रिंग करता है, उसके बाद आपका बैंड बंद हो जाता है। तो यहाँ पे फाइंड my phone का भी ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो फ्लिप द रिस्ट वाला ऑप्शन है वो प्रॉपर तरीके से यहाँ पे काम कर रहा था। मैंने टेस्ट किया तो यहाँ पे आपका एक से दो सेकंड लेता है आपका जो है वो वेकअप होने में आपका स्मार्ट बैंड पर आपका काम कर रहा था। तो यहाँ पे फ्लिप the wrist वाला जो ऑप्शन है वो काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रहा है। यहाँ पे आपको जो है गाइडेड मेडिटेटिव ब्रीथिंग का भी ऑप्शन दोस्तों देखने को मिल जाता है, यानी कि ये आपको जो है वो गाइड करता है कि कितने सेकंड में आपको ब्रीथ जो है वो लेना है और कितने सेकंड के बाद जो है ब्रीथ को वो छोड़ना है। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर जो है आपको गाइडेड मेडिटेटिव ब्रीथिंग का इसके अंदर देखने को मिल जाता है। बात करें स्पोर्ट्स मोड की, तो यहाँ पे दोस्तों इसके एप्लीकेशन में जब आप जाते हैं तो यहाँ पे आपको टोटल जो है वो 14 स्पोर्ट मोड यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जैसे रनिंग है, वॉकिंग है, साइकिलिंग है, या फिर आप बोलते हैं बैडमिंटन है, टेनिस है, फुटबॉल है, आप जो है कई सारे और भी जो है वो यहाँ पे स्पोर्ट मोड आपको देखने को मिल जाते हैं। बट एक बार में जो है आप सिर्फ जो है आठ एट स्पोर्ट मोड को जो है आप अपने स्मार्ट बैंड से जो है वो कनेक्ट करके इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी दोस्तों कई सारे और भी फीचर्स हैं इसके अंदर में, तो सबके बारे में तो मैं आपको जो है वो नहीं बताने वाला हूँ। जो मेन मेन फीचर थे वो मैंने आपको बता दिए और सारे फीचर काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रहा था। तो ये तो सारे इसके प्रोज थे। अब बात करते हैं दोस्तों इसके कॉन्स के। तो यहाँ पे इतने दिनों के यूजेस में मुझे कोई ज़्यादा जो है वो कॉन्स इसके अंदर में नहीं देखने को मिले, लेकिन दो कॉन्स जो है वो मैंने नोटिस किए हैं। पहला जो आ जाता है वो आ जाता है इसका आपका ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी। इसके अंदर में आपको जो है ब्लूटूथ 4.0 का यूज किया गया है, जो कि मुझे लगता है कि आज के डेट में जो है ना काफ़ी ज़्यादा ओल्ड है, ये काफ़ी ज़्यादा पुराना है। आजकल 5.0 का ज़माना है तो 5.0 मिल रहे हैं दूसरे स्मार्ट बैंड के अंदर में, यहाँ पे आपको वो देखने को नहीं मिलता। साथ में दूसरा जो मेजर आपको जो इसका कौन है वो आ जाता है इसका डिस्प्ले की ब्राइटनेस। यहाँ पे जो इसकी ब्राइटनेस है, आप इसके एप्लीकेशन में जाते हैं तो आपको टोटल 5 स्टेप ब्राइटनेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। मैंने जो है स्टार्टिंग से ही 5 वाले जो हायर ब्राइटनेस लेवल है उसको सेलेक्ट करके रखा था। और यहाँ पे आप आर्टिफिशियल लाइट हो गए या फिर लो लाइट कंडीशन हो गया या फिर अंधेरे में आप जब इसको देखते हैं तो ये आपको कोई दिक्कत नहीं करता, आपको प्रॉपर तरीके से जो है सब कुछ प्रॉपर नजर आता है यहाँ पे। बट जैसे ही आप इसको आउटडोर में लेके जाते हैं और डायरेक्ट सनलाइट के ये कांटेक्ट में आता है तो ये पूरी तरीके से जो है वो आप इसको पता नहीं कर पाएंगे कि इसके अंदर क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। बहुत ही ज़्यादा आंखों के नज़दीक लाना पड़ता है और गौर से देखना पड़ता है, तब जाके आपको पता चलेगा कि भाई टाइमिंग वगैरह क्या है या क्या नोटिफिकेशन आया है। तो यहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट में प्रॉपर तरीके से इसका डिस्प्ले काम नहीं कर रहा है। नॉर्मल केसेस में क्या होता है कि जो दूसरे ब्रांड के जो स्मार्ट बैंड्स आते हैं उनके साथ भी ऐसा ही केस मैंने देखा है कि लो लाइट कंडीशन में तो काफ़ी अच्छा और ब्राइट दिखता है यहाँ पे, बट आउटडोर में जैसे जाते हैं डायरेक्टली सन के कांटेक्ट में आता है तो ये आपका जो है वो अच्छी तरीके से जो है वो दिखाई नहीं देता। तो यहाँ पे इसके अंदर में भी ये दिक्कत आपको देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों यही सब कुछ था इसका प्रोज और कॉन्स, और ये था इसका Detailed Review।
मेरे हिसाब से 1499 के प्राइसिंग में, यहाँ पे अगर फाइनल पॉइंट पे आऊँ तो 1499 के प्राइसिंग में मुझे तो ये value for money smart band देखने को मिल रहा है। अगर आप एक दो जो कॉन्स हैं इसको उसको साइड में कर देते हैं तो ये वैल्यू फॉर मनी है। अदरवाइज देखिए लास्ट डिसीजन जो है वो आपका होना चाहिए, ये आपका जो है वो पैसा है तो आपको डिसाइड करना है कि कहाँ इन्वेस्ट करना है कहाँ इन्वेस्ट नहीं करना है। मेरा काम था, मैंने इसको परचेस किया, 7-8 दिन इसको टेस्टिंग करी, फिर जो मेरा ओपिनियन था मैंने आपके सामने में रख दिया। तो यही था Detailed Review. उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया हो। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए thank you, take care and bye bye.